Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. इस video में बात करेंगे banking फाइनेंशियल awareness 1 से 10 September के बीच का, और जो आपके अपकमिंग exam है जो सबसे रिसेंट है rrb po mains, उसमें ये काफ़ी हेल्पफुल करेगा क्योंकि उसमें 10 September से ज़्यादा के banking फाइनेंशियल awareness नहीं पूछे जाएंगे। तो आप इस video को ज़रूर देखें और आप बाकी के वीडियोस भी ज़रूर देखें जो प्लेलिस्ट में है। रिसेंट banking फाइनेंशियल awareness के जो भी वीडियोस हैं उन सारे वीडियोस को आप ज़रूर देखें। Video को एंड तक ज़रूर देखिएगा। 1 से 10 September के बीच का banking फाइनेंशियल awareness का ये video है। सबसे पहला सवाल है, which entity launched its first of its kind Neo Dukaan in partnership with Retail Association Skill Council of India? तो किस वित्त संस्था ने रिटेल एसोसिएशन के साथ मिलकर अपने आप में पहला नियो दुकान लॉन्च किया है? इसका सही जवाब होगा option 1, Pay Nearby. Pay Nearby ने Retail Association Skills of India के साथ मिलकर अपने आप में एक होलिस्टिक मैनेजमेंट टूल लॉन्च किया है रिटेल पार्टनर्स और रिटेल स्टोर्स के डिजिटल एम्पावरमेंट के लिए, जिसका नाम है नियो दुकान, पे नियर बाय नियो दुकान। और पे नियर बाय ने ऑलरेडी बहुत सारे रिटेल यूज़र्स को डिजिटली एनेबल किया है, लगभग 38 लाख जब से ये ऑपरेशन जब से ये ऑपरेशनल है 2016 से। और इसी पे नियर बाय के साथ मिलकर एनपीसीआई ने लॉन्च किया था रुपे सॉफ्ट पीओएस सॉल्यूशन। इसका जवाब होगा नियो दुकान के लिए पे नियर बाई। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। दूसरा सवाल है, the international organisation allocated 17.86 billion to India under SDR special drawing rights. तो एसडीआर के तहत भारत को 17.86 बिलियन डॉलर का धनराशि किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने दिया? इसका सही जवाब होगा option B, International Monetary Fund IMF, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। देखिए, अगर लोन एंड फंड्स वाला video आपने नहीं देखा उसे आप ज़रूर देख लें, उसमें सभी डिस्कस किए गए लास्ट 6 मंथ के जितने भी loans agreement फंड अप्रूवल दिया गया है इंडिया और स्टेट्स को, उस सब के बारे में उसमें डिस्कस किया गया है। उस video का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। इसका सही जवाब होगा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। और इसी आईएमएफ ने जो भी वीकर नेशन, जो भी दुनिया भर के वीकर नेशंस है उसको कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए 650 बिलियन डॉलर का एसडीआर जारी किया था। 650 बिलियन डॉलर का SDR special drawing rights by International Monetary Fund for the weaker nations among the world. The PFRDA, Pension Fund Regulatory Development Authority, increased the NPS, National Pension Scheme System, entry age from 65 to how much? 65 से अब कितना इसका बढ़ाकर कर दिया गया? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, 70 साल। तो जो भी एनपीएस में एंट्री एज का ये रहेगा, अब रहेगा 18 से 70 साल तक। पहले था 18 से 65 साल। नेशनल पेंशन सिस्टम एनपीएस के लिए पीएफआरडी ने एंट्री एज को बढ़ाकर 70 वर्ष कर दिया है।
How many banks join account aggregator network? तो कितने बैंकों ने अकाउंट एग्रीगेटर नेटवर्क्स को ज्वाइन किया है रिसेंटली? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, आठ। तो कुल आठ बैंकों ने अकाउंट एग्रीगेटर नेटवर्क को ज्वाइन किया है। वो आठ मेजर बैंक कौन कौन से हैं? State Bank of India, ICICI Bank, Axis Bank, IDFC First Bank, Kotak Mahindra, HDFC, IndusInd Bank और फेडरल बैंक। तो ए ए नेटवर्क क्या है? अकाउंट एग्रीगेटर। ये काम करेगा as a financial information provider, FIP। एक ट्रांसपेरेंसी रहेगा जो कि फिनेंशियल चीज़ को डिस्कस करेगा कस्टमर्स के साथ। FIP financial information users के बीच और फिनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर के बीच एक तालमेल रहेगा, वो एक्सचेंज करेगा फिनेंशियल इंफॉर्मेशन को, तो वही है अकाउंट एग्रीगेटर। तो इसमें आठ मेजर बैंकों ने ज्वाइन किया है अकाउंट एग्रीगेटर नेटवर्क को। Which mobile wallet launched first interactive geospatial website Pulse? Pulse को किस मोबाइल वॉलेट ने लॉन्च किया है? इसका सही जवाब होगा option B, PhonePe. PhonePe has launched Pulse, India's first interactive geospatial website Pulse. ये जो भी डिजिटल पेमेंट का इवोल्यूशन हुआ है इंडिया में, उसके बारे में ये डिस्कस ये करेगा, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराएगा। The geospatial website showcase more than 2000 crore digital transaction by consumers on an interactive map of India. Map of India भी एक साइट है, उस पर ये सारी जानकारी प्रोवाइड कराएगा। और इसी फ़ोन पे ने ये पहला वॉलेट है जिसने वन बिलियन यूपीआई ट्रांजेक्शन को थ्रेशोल्ड को बेंचमार्क को क्रॉस किया था। वो मार्च में अचीव किया था फ़ोन पे ने, the first mobile wallet to cross the one billion UPI transaction. Which bank approved 150 million dollar loan for urban housing projects in Tamil Nadu? तो तमिलनाडु के शहरी आवास प्रोजेक्ट के लिए किस बैंक ने 150 मिलियन डॉलर का ऋण दिया है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, एडीबी, एशियाई विकास bank. ADB has approved 150 million dollar loan for urban housing projects in Tamil Nadu. Which bank partner with Fisdom to offer wealth management system? तो वेल्थ मैनेजमेंट के लिए कौन से बैंक ने फिस्डम के साथ गठजोड़ किया? इसका सही जवाब होगा option D, UCO Bank. UCO Bank has partner with Fisdom to offer wealth management system. UCO Bank headquarter Kolkata में है। एम डी सी ओ कौन है इसके? Atul Kumar Goyal. Which bank partner with One Card to launch mobile based credit card Mobile First? तो वन कार्ड के साथ मिलकर मोबाइल फर्स्ट नामक क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। इसका सही जवाब होगा option A, S B M Bank, State Bank of Mauritius, S B M Bank India. तो S B M Bank has launched mobile based credit card Mobile First.
NPCI partner with Fins Fiserv to launch RuPay API platform. तो एनपीसीआई ने फीसर्व के साथ मिलकर कौन सा रुपे एपीआई प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? इसका जवाब होगा option C, Nfini. Nfini, NPCI has launched Nfini API platform. Nfini API platform क्या है? Application programming interface to boost credit card products in India. तो क्रेडिट कार्ड्स और डिजिटल ट्रांजैक्शन प्रोडक्ट्स को बढ़ावा देने के लिए एनफिनी लॉन्च किया है एनपीसीआई ने फीसर्व के साथ मिलकर। सर्विस अंडर एनफिनी क्या क्या रहेगा? Support for digital user experience in mobile application, SMS notification, instant digital card provisions और अदर इमीडिएट ट्रांजेक्शन फीचर्स, ये सब प्रोवाइड कराएगा Nfini. Which bank partner with M Swipe Technologies to launch Wise POS Go, POS Go, point of sale Go for MSME customer? तो सूक्ष्म लघु मध्यम ग्राहकों के लिए किस बैंक ने वाइस पॉस गो एम स्वाइप के साथ मिलकर लॉन्च किया है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, कर्नाटका बैंक। तो Karnataka bank has partner with M Swipe Technology to launch Wise POS Go, POS Go. Karnataka bank का हेडक्वार्टर का मैंगलोर में और इसके हेड कौन है? Mahabaleshwar M S. Recently which bank remove from PCA framework by RBI? तो हाल ही में किस बैंक को आरबीआई ने PCA prompt corrective action framework से हटाया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, यूको बैंक। ठीक है, और मार्च में इस आईडीबीआई बैंक को रिमूव किया था पीसीए फ्रेमवर्क से। तो अब सिर्फ दो बैंक बचे हैं, इंडियन ओवरसीज बैंक और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। तो पीसीए प्रॉम्प्ट करेक्टिव फ्रेमवर्क ये चार पैरामीटर पर डिपेंड करता है। कौन कौन सा है? CRAR, cash reserves assets ratio, net NPA, return on assets और टीयर वन लेवरेज रेशियो। तो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि कितने पैरामीटर्स पर पीसीए फ्रेमवर्क डिपेंड करता है। So PCA framework deems banks as risky if they slip same trigger points on four parameters. तो रिसेंटली यूको बैंक को रिमूव किया है, पीसीए फ्रेमवर्क नेटवर्क से बाहर किया है और मार्च में किया था आईडीबीआई को। अभी सिर्फ दो बैंक मतलब इसके अंडर हैं, इंडियन ओवरसीज बैंक और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। अब कुछ वन लाइनर्स देख लेते हैं। Bharat Pay partners with Axis Bank for acquiring its POS business, जिसका नाम है Bharat Swipe. Exim Bank provided hundred million dollar loan for infra development, किसको प्रोवाइड किया? अफ्रीका फाइनेंस कॉर्पोरेशन को। HDFC partnered with to which to improve digital lending early salary के साथ पार्टनरशिप किया। The credit card variants Celesta, Imperio, Signet in association with Visa was launched by which bank? Federal Bank. Federal Bank ने लॉन्च किया तीन variant of credit card, Celesta, Imperio और Signet with association with Visa. Which has become first lender bank to list one billion dollar AT additional tier bonds on Gift City, Gujarat International Fintech City, International Financial Service Centre IFSC, ये किया गया है एचडीएफसी बैंक के द्वारा।
Bank of India and M S Financial Services Limited partner for co lending agreement arrangement for MSME loans. LIC Housing partner with which bank for home loans? इसका है इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक, भारतीय डाक bank, IPPB, India Post Payment Bank. Which bank launched SIB One Card credit card in partnership with One Card? SIB One Card credit card launched by South Indian Bank. तो ये था एक से दस सितंबर के बीच का banking फाइनेंशियल awareness. इससे आगे के नहीं आएंगे, पूरी संभावना है, लेकिन आप सेफ साइड लेकर चौदह या पंद्रह सितंबर का करंट अफेयर्स banking awareness पढ़ सकते हैं। और आप बाकी के वीडियोस भी ज़रूर देखें जो रिसेंटली अपडेट हुए इस चैनल पे। So thank you very much for watching the video. Thank you.